ओम शान्ति 20 नवंबर 2022 अव्यक्त बाप दादा ने रिवाइच कोर्स 20 दिसंबर 1902 के महवाक्य सुनाए बाप दादा ने अटेंशन खिचवाया आग्या कारी ही सर्व सक्तियों के अधिकारी जो बच्चे आग्या कारी होते हैं वही बाबा के पूरे पूरे वर्षे का अधिकार प्राप्त करते हैं अर्थात आग्या कारी ही सर्व सक्तियों के अधिकारी आज सर्व सक्तियों के डाता, बाप दादा अपने सक्ति सेना को देख रहे हैं सर्व सक्तिवान बाप ने सभी भ्रह्मन आत्माओं को समान, सर्व सक्तियों का वर्सा दिया है किसको कम सक्ती वा किसको ज्यादा यहां अंतर नहीं किया सभी को एक द्वारा एक साथ एक समान सक्तियां दी हैं तो रिजल्ट देख रहे थे कि एक समान मिलते हुए भी अंतर क्यों हैं कोई सर्व सक्ती संपन बने और कोई सिर्व सक्ती संपन बने सर्व नहीं, कोई सदा सर्व सकती स्वरूब बने, कोई कभी कभी सकती स्वरूब बने कोई ब्रह्मन आत्माएं अपनी सर्व सकतीवान की अथोरिटी से जिस समय जिस सक्ति को आडर करती हैं वह सक्ति रचना के रूप में माश्टर रच्टा के सामने आती है आडर किया और हाजिर हो जाती है कोई आडर करते हैं लेकिन समय पर सक्तियां हाजिर नहीं होती जी हाजिर नहीं होती इसका कारण क्या? कारण है जो बच्चे सर्व सक्तिवान बाप जिसको हजूर भी कहते हैं हाजिर नाजिर भी कहते हैं तो जो बच्चे हजूर अर्थात बाप के हर कदम की स्रीमत पर हर समय जी हाजिर वा हर आग्या में जी हाजिर प्रैक्टिकल में करते हैं तो जी हाजिर करने वाले के आगे हर सकती भी जी हाजिर वा जी मास्टर हजूर करती है अगर कोई आत्माएं स्रीमत वा आज्या जो सहच पालन कर सकते हैं वहा करते हैं और जो मुश्किल लगती है वहा नहीं कर सकते कुछ किया, कुछ नहीं किया, कभी जी हाजीर, कभी हाजीर इसका प्रत्यक्ष सबूत वह प्रत्यक्ष प्रमान रूप है कि ऐसी आत्माओं के आगे सर्व सक्तियां भी समय प्रमान हाजीर नहीं होती हैं जैसे कोई प्रिस्थिती प्रमान सामने की सक्ति चाहिए, तो संकल्प करेंगे कि हम अवस्य समाने की सक्ति द्वारा इस प्रिस्थिती को पार करेंगे, विजई बनेंगे, लेकिन होता क्या है बाप दादा कहते जैसे कोई प्रिस्थिती प्रमान समाने की सक्ति चाहिए, तो संकल्प करेंगे कि हम अवस्य समाने की सक्ति द्वारा इस प्रिस्थिती को पार करेंगे, विजई बनेंगे, लेकिन होता क्या है सेकेंड नंबर वाले अर्थात कभी कभी वाले समाने की सक्ति का प्रयोग करेंगे दस बार समाएंगे लेकिन समाते हुए भी एक दो बार समाने चाहते भी समा नहीं सकेंगे फिर क्या सोचते हैं मैंने किसको नहीं सुनाया मैंने समाया लेकिन यह साथ वाले थे हमारे सहयोगी थे समीप थे इसको सिर्फ इसारा दिया सुनाया नहीं इसारा दिया कोई सब्द बोलने नहीं चाहते थे सिर्फ एक आधा सब्द निकल गया तो इसको क्या कहा जाएगा समाना कहेंगे दस के आगे समाया बाबा कहते दस के आगे तो समाया और एक दो के आगे समा नहीं सकते तो इसको क्या कहेंगे समाने की सकती आडर बाबा कहते समाने की सकती ने आडर माना जबकि अपनी सकती है बाप ने वर्से में दिया है तो बाप का वर्सा सो बच्चों का वर्सा हो जाता अपनी सकती अपने काम में ना आए तो इसको क्या कहा जाएगा आडर मानने वाले या आडर ना मानने वाले कहा जाएगा आज बाप दादा सर्व ब्रह्मन आत्माओं को देख रहे थे कि कहां तक सर्व सक्तियों के अधिकारी बने है अगर अधिकारी नहीं बने तो उस समय परिस्थिती के अधीन पनना पड़े बाप दादा को सबसे ज्यादा रह्म उस समय आता है जब बच्चे कोई भी सक्ति को समय पर कारे में नहीं लगा सकते उस समय क्या करते हैं जब कोई बात सामना करती तो बाप के सामने किस रूप में आते हैं ग्यानी भक्त के रूप में आते हैं भक्त क्या करते हैं भक्त सिर्फ पुकार करते रहते कि यह दे दो भागते बाप के पास हैं अधिकार बाप के पास रखते हैं लेकिन रूप होता है रोयल भक्त का और जहां अधिकारी के बजाए ग्यानी भक्त अत्वा रोयल भक्त के रूप में आते हैं तो जब तक भक्ती का अंस है तो भक्ती का फल सद गती अर्थात सफलता सद गती अर्थात विजय नहीं प्राप्त कर सकते क्योंकि जहां भक्ती का अंस रह जाता वहां भक्ती का फल ग्यान अर्थात सर्व प्राक्ति नहीं हो सकती सफलता नहीं मिल सकती भक्ती अर्थात महनत और ग्यान अर्थात महबत अगर भक्ती का अंस है तो महनत जरूर करनी पड़ती और भक्ती की रस्म रिवाज है कि जड़ की जब भीड अर्थात मुसीबत पड़ेगी तब भगवान याद आएगा नहीं तो अलबेले रहेंगे ग्यानी भक्त भी क्या करते हैं जब कोई विग्न आएगा तो विसेश याद करेंगे एक है सेवा प्रती याद में बैठना और दूसरा है स्वा की कमजोरियों को भरने के लिए याद में बैठना दोनों में अंतर है जैसे अभी विश्व पर असांती का वायू मंडल है तो सेवा प्रती संगठित रूप में विशेश याद के प्रोग्राम बनाते हो वह अलग बात है वह तो दाता बन देने के लिए करते हो वह मांगने के लिए नहीं करते हो औरों को देने के लिए करते हो तो वह हुआ सेवा प्रती लेकिन अपनी कमजोरी भरने प्रती समय पर विशेश याद करते हो और वैसे अलबेले की याद होती है तो बाप दादा कहते याद होती है भूलते नहीं हो लेकिन अलवेले पन की याद आती है हम तो हैं ही बाबा के और हैं ही कौन लेकिन यथार्थ सक्ति साली याद का प्रत्यक्ष प्रमान समय प्रमान सक्ति हाजिर हो जाए किसका भी कार्य कहें मैं तो याद में रहती ही हूँ वह रहता ही हूँ लेकिन याद का स्वरूप है सफलता ऐसे नहीं जिस समय याद में बैठते उस समय खुसी भी अनुभव होती सक्ती का सक्ती भी अनुभव होती और जब कर्म में संबंद संपर्क में आते उस समय सदा सफलता नहीं होती तो उसको कर्म योगी नहीं कहा जाएगा सक्तियां सस्त्र हैं और सस्त्र किस समय के लिए होता है सस्त्र सदा समय पर काम में लाया जाता है यथार्त याद अर्थात सर्व सक्ति संपन सदा सक्ति साली सस्त्र हो परिस्थिती रूपी दुस्मन आया और सस्त्र काम में नहीं आए तो इसको क्या कहा जाएगा सक्ति साली या सस्त्रधरी कहेंगे हर कर्म में याद अर्थात सफलता हो इसको कहा जाता है कर्म योगी सिर्फ बैठने के टाइम के योगी नहीं हो आपके योग का नाम बैठा बैठा योगी है या कर्म योगी है बाप दादा कहते आपके योग का नाम बेठा बेठा योगी है या कर्म योगी नाम है कर्म योगी हो ना निरंतर कर्म है और निरंतर कर्म योगी हो जैसे कर्म के बिना एक सेकेंड भी रह नहीं सकते चाहे सोय हुए हो तो वह भी सोने का कर्म कर रहे हो न तो जैसे कर्म के बिना रह नहीं सकते वैसे हर कर्म योग के बिना कर नहीं सकते इसको कहा जाता है कर्म योगी ऐसे नहीं समझो कि बात ही ऐसी थी न सरकम इस्टांस ही ऐसे थे समस्या ही ऐसी थी वायू मंडल ऐसा था यही तो दुस्मन है और उस समय कहो दुस्मन आ गया इसलिए तलवार चला ना सके तलवार काम में लगा नहीं सके या तलवार याद ही नहीं आए या तलवार ने काम नहीं किया तो ऐसे को क्या कहा जाएगा सस्त्रधरी सक्ति सेना हो तो सेना की सक्ति क्या होती है सस्त्र और सस्त्र है सर्व सक्तियां तो रिजल्ट क्या देखा मैजोरिटी सदा समय पर सर्व सक्तियां पाप दादा कहते रिजल्ट क्या देखा मैजोरिटी सदा समय पर सर्व सक्तियों को आडर पर चला सके इसमें कमी दिखाई दी, समझते भी हैं लेकिन सफलता स्वरूप में समय प्रमान या तो सक्ती हीन बन जाते हैं या थोड़ा सा सफलता का अनुभाव कर फोरन सफलता की और चल पड़ते हैं तीन प्रकार के देखें, एक उसी समय दिमाग द्वारा समझते हैं कि यह ठीक नहीं है, नहीं करना चाहिए लेकिन उस समझ को सक्ती स्वरूप में बदल नहीं सकते दूसरे हैं जो समझते भी हैं, लेकिन समझते हुए भी समय वा समस्या पूरी होने के बाद सोचते हैं वह पूरा होने के बाद सोचते हैं तीसरे हैं महसूस ही नहीं करते कि यह रॉंग है सदा अपने रॉंग को राइट ही सिद्ध करते हैं अर्थात सत्यता की महसूसता सकती नहीं है तो अपने को चेक करो कि मैं कौन हूँ बाप दादा ने देखा कि वर्तमान समय के प्रमान सदा और सहथ सफलता किन बच्चों को प्राप्त की है उसमें भी अंतर है एक है सहथ सफलता प्राप्त करने वाले और दूसरे हैं महनत और सहथ दोनों के बाद सफलता पाने वाले जो सहथ और सदा सफलता प्राप्त करते हैं उनका मूल आधार क्या देखा जो आत्माएं सदा स्वयम को निर्मान चित की विसेस्ता से चलाते रहते हैं वही सहत सफलता को प्राप्त होते आये हैं निर्मान सब्द एक है लेकिन निर्मान इस्थिती का विस्तार और निर्मान इस्थिती के समय प्रमान प्रकार वह बहुत हैं उस पर फिर कोई समय सुनाएंगे लेकिन यहाँ याद रखना कि निर्मान बनना ही स्वमान है और सर्व द्वारा मान प्राप्त करने का सहच साधन है निर्मान बनना जुकना नहीं है लेकिन सर्व को अपनी विशेस्ता और प्यार में जुकाना है समझा सभी ने रिजल्ट सुनी समय आपका इंतजार कर रहा है और आप क्या कर रहे हो आप समय का इंतजार कर रहे हो मालिक के बालक हो न तो समय आपका इंतजार कर रहा है कि ये मेरे मालिक मुझे समय को परिवर्तन करेंगे वह इंतजार कर रहा है और आपको इंतजाम करना है इंतजार नहीं करना है सर्व को संदेज देने का और समय को संपन बनाने का इंतजाम करना है जब दोनों कारे संपन हो तब समय का इंतजार पूरा हो तो ऐसा इंतजाम सब कर रहे हो किस गती से समय को देख आप भी करते हो कि बहुत भाष्ट समय बीत रहा है इतने वर्स कैसे पूरे हो गए सोचते हो न अव्यक्त बाप की पालना को कितने वर्स हो गए कितना फाष्ट समय चला तो आपकी गती क्या है फाष्ट है या फाष्ट चल कर कभी कभी ठक जाते हो फिर रेश्ट करते हो कर रहे हैं यह तो ड्रामा के बंधन में बंधे हुए ही हो लेकिन गती क्या है इसको चेक करो सेवा हो रही है पुरुसार्थ हो रहा है आगे बढ़ रहे हैं यह तो ठीक है तो अब गती को चेक करो सिर्फ चलने को चेक नहीं करो गती को चेक करो इस पीट को चेक करो समझा सभी अपना काम कर रहे हो ना अच्छा चारो और के सदा बाप के आगे जी हाजिर करने वाले सदा माश्टर सर्व सक्तिमान बन सर्व सक्तियों को स्वयम के आडर में चलाने वाले सर्व सक्तियां जी हाजिर का पार्ट बजाने वाली ऐसे सदा सफलता मूर्त आत्माएं सदा हर कर्म में याद का स्वरूप अनुभव करने वाले और कराने वाले ऐसे अनुभवी आत्माओं को सदा हर समय हर कर्म में संबंद में, संपर्क में निर्मान बन विजय रत्न बनने वाले, ऐसे सहेच सफलता मूर्त स्रेश्ट बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते, अव्यक्त बाप दादा की परसनल मुलाकात, साधारन कर्म में भी उची इस्थिती की जलक दिखाना ही फालो करना है, साधारन कर्म में भी उची इस्थिती की जलक दिखाना ही फालो फादर करना है, सदा संगम युगी पुरुसोत्तम आत्मा है, ऐसे अनुभव करते हो, संगम युग का नाम ही है, पुरुसोत्तम अर्थात पुरुसों से उत्तम पुरुस बनाने वाला युग, तो स रंगम युगी हो आप सभी पुरुसोत्तम बने हो ना आत्मा पुरुस है और सरीर प्रक्रती है तो पुरुसोत्तम अर्थात उत्तम आत्मा हूं सबसे नंबर वन पुरुसोत्तम कोन है ब्रह्मा बाबा इसलिए ब्रह्मा को आधी देव कहा जाता है फरिस्ता ब्रह्मा भी उ अविश्य में भी देव आत्मा बनने के कारण पुरुसोत्तम बन जाते लक्ष्मी नारायन को भी पुरुसोत्तम कहेंगे न तो पुरुसोत्तम यूग है पुरुसोत्तम मैं आत्मा हूं पुरुसोत्तम आत्माओं का करतव्य भी सर्वस्रेष्ट है उठा खाया पिया काम किय यह साधारन कर्म नहीं साधारन कर्म करते भी स्रेष्ट इस्म्रति स्रेष्ट इस्थिति जो देखते हो बाबा कहते जो देखते ही महसूस करे कि यह कोई साधारन व्यक्ति नहीं है जैसे जो असली हीरा होगा वह कितना भी धूल में छिपा हुआ हो लेकिन अपनी चमक जरूर दिखाएगा छिप नहीं सकता तो आपकी जीवन हीरे तुल्य है न? कैसे भी वातावराण में हो, कैसे भी संगठन में हो, लेकिन जैसे हीरा अपनी चमक छिपा नहीं सकता ऐसे पुरुसोत्तम आत्माओं की स्रेष्ट जलक सबको अनुभाव होनी चाहिए तो ऐसे हैं या दपतर में जाकर, काम में जाकर आप भी वेसे ही साधरन हो जाते हो अभी गुप्त में हो, काम भी साधरन है, इसलिए पांडवो की गुप्त रूप में पाप दादा कहते, इसलिए पांडवो को गुप्त रूप में दिखाया है गुप्त रूप में राजाई नहीं की, सेवा की तो दूसरों के राज्ये में गवर्मेंट सर्वेंट कहलाते हो न चाहे कितना भी बड़ा आफिसर हो, लेकिन सर्वेंट ही है न तो गुप्त रूप में आप सब सेवाधारी हो लेकिन सेवाधारी होते भी पुरुसोत्तम हो तो वह जलक और फलक दिखाई दे जैसे ब्रह्मा बाप साधरण तन में होते भी पुरुसोत्तम अनुभव होता था सभी ने सुना है ना देखा है या सुना है अभी भी अव्यक्त रूप में भी देखते हो साधरण में पुरुसोत्तम की जलक है तो फालो फादर है ना ऐसे नहीं कि साधरण काम कर रहे है माताएं खाना बना रही हैं कपड़े दुलाई कर रही हैं काम साधरण हो लेकिन इस्थिती साधरण नहीं इस्थिती महान हो ऐसे है या साधरण काम करते साधरण बन जाते हैं जैसे दूसरे वैसे हम नहीं चहरे पर वो स्रेष्ट जीवन का प्रभाव होना चाहिए यहाँ चहरा ही दरपन है न इसी से ही आपकी इस्थिति को देख सकते हैं महान है या साधरण है यहाँ इसी चहरे के दरपन से देख सकते हैं स्वयम भी देख सकते हो और दूसरे भी देख सकते हैं तो ऐसे अनुभव करते हो सदेव इस्मरती और इस्थिति स्रेष्ट हो इस्थिति स्रेष्ट है तो जलक आटोमेटिकली स्रेष्ट होगी जो समान इस्थिती वाले हैं वे सदा बाप के साथ रहते हैं सरीर से चाहे किसी कोने में बेठे हूँ किनारे बेठे हूँ पीछे बेठे हूँ लेकिन समान नहीं तो सदा साथ नहीं रहते किनारे में रहते हैं तो समीप रहना अर्थात समान इस्थिती बनाना इसलिए सदा ब्रह्मा बाप समान पुरुसोत्तम इस्थिती में इस्थित रहो कई बच्चों की चलन और चहरा लोकिक रीती में भी बाप समान होता है तो कहते हैं यह तो जैसे बाप जैसा है तो यहां चहरे कोई बाप दादा कहते तो यहां चहरे की बात तो नहीं लेकिन चलन ही चितर है तो हर चलन से बाप का अनुभव हो इसको कहते हैं बाप समान तो समीप रहना चाहते हो या दूर इस समय जन्म में बाप दादा कहते इस एक जन्म में संगम पर इस्थिती में जो समीप रहता है वह परमधाम में भी समीप है और राजदानी में भी समीप है एक जन्म की समीपता अनेक जन्म समीप बना देगी हर कर्म को चेक करो बाप समान है तो करो नहीं तो चेंज कर दो पहले चेक करो फिर करो ऐसे नहीं कि करने के बाद चेक करो कि यह ठीक नहीं था ग्यानी के लक्षण है पहले सोचे फिर करे अग ग्यानी का लक्षण है करके फिर सोचते हैं तो आप ग्यानी तू आत्मा हो न या कभी-कभी भक्त बन जाते हो, पंजाब वाले तो बहुत बहाद्दूर है ना, मन से भी बहाद्दूर, छोटी सी माया चीटी के रूप में आए और घबरा जाएं, नहीं, चैलेंज करने वाले, स्टूडेंट कभी पेपर से घबराते हैं, तो आप बहाद्दूर हो या छोटे से पेपर में भी घबराने वाले हो, जो योग्ये स्टूडेंट होते हैं, वो आहवान करते हैं, कि जल्दी से पेपर हो, और क्लास आगे बढ़े, जो कमजोर होते हैं, वो सोचते हैं, देट आ का हो कि हम ही कल्प कल्प के विजई हैं और हम ही बार-बार बनेंगे इतना पुरुसार्थ किया है आप नहीं बनेंगे तो कौन बनेंगे आप ही विजई बने थे विजई बने हैं और विजई रहेंगे विजई सब्द बोलने से ही कितनी खुसी होती है चहरा बदल जाता है न जो सदा विजई रहते वो कितना खुस रहते हैं इसलिए जब भी कोई किसी भी छेत्र में विजई प्राप्त करता है तो खुसी के बाजे बचते हैं आपके तो सदा ही बाजे बचते हैं कभी भी खुसी के बाजे बंद ना हो आधा कल्प के लिए रोना बंद हो गया जहां खुसी के बाजे बचते हैं वहां रोना नहीं होता अच्छा वर्दान दिया बाबा ने वर्दान में बाबा बोले देह एहंकार वा अभी मान के सुक्ष्म अंस का भी त्याक करने वाले आक आकारी सो निराकारी भाव। देह एहंकार वा अभिमान के सुक्ष्म अंस का भी त्याक करने वाले आकारी सो निराकारी भाव। डिटेल में बाप दादा कहते कईयों का मोटे रूप से देह के आकार में लगाववा अभिमान नहीं हैं, लेकिन देह के संबंद से अपने संसकार विशेश हैं, बुद्धी विशेश हैं, गुण विशेश हैं, कलाएं विशेश हैं, कोई सक्ती विशेश हैं उसका अभिमान अर्थात एहंकार नसा रोब ये सुक्ष्म देह अभिमान है तो यह अभिमान कभी भी आकारी फरिस्ता वह निराकारी नहीं बनने देगा इसलिए इसके अंस मात्र का भी त्याक करू तो सहज ही आकारी सो निराकारी बन सकेंगे स्लोगन समय पर सहयोगी बनो तो पदम गुणा रिटर्न मिल जाएगा सूचना आज अंतर राष्टिय योग दिवस तीसरा रविवार है स्यांग छे तीस से सातीस बजे तक सभी भाई बहने योग अभ्यास में यही सुब संकल्प करें कि मुझ आत्मा द्वारा पवित्रता की किर्णे निकल कर सारे विश्व को पावन बना रही है मैं माश्टर पतित पावनी आत्मा हूँ अच्छा तो ये थे बाप दादा के महावाक्ये ओम शान्ती